Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग Pharmacotherapeutics का नया चैप्टर, ठीक है, जिसके अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल डिसऑर्डर। गैस्ट्रो मतलब पेट और इंटेस्टाइनल मतलब हमारी इंटेस्टाइन, पेट और आंतों से संबंधित कुछ बीमारियां, कुछ डिसऑर्डर पढ़ेंगे, जिसमें सबसे पहले हमारे पास क्या है, गैस्ट्रो इसोफिगल, यानी कि हमारा इसोफिगस जहां से हमारा खाना अंदर जाता है, और पेट, इन दो चीजों को मिला करके एक बीमारी है जिसे हम लोग कहते हैं gastro oesophageal reflux. Reflux का मतलब होता है वापस बैक मार देना, ठीक है ना, तो इसे GERD में शॉर्ट फॉर्म में कह दिया जाता है। तो आप समझते हैं ये है क्या। तो देखो यहाँ सिंपल सी अगर हम बात समझने की कोशिश करें कि GERD होता क्या है, तो अगर तुम लोगों को ह्यूमन एनाटॉमी का इसका डाइजेशन वाला पार्ट याद हो तो जितने भी हमारे पार्ट्स होते हैं, जैसे कि मैं अगर मैं बात बोलूं थोड़ा सा रिवाइज कराने के लिए, हमने मानो खाना खाया और खाना खा के सपोज हम लोग उल्टा हो जाएं, तो क्या वो खाना अपने आप बाहर निकल आएगा? हम सबको पता है नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि मसल्स का, मसल्स का बना हुआ एक कवरिंग होती है, इस तरह से बंद रहती है, ठीक है ना। ये देख रहे हो, मसल्स की बनी हुई एक कवरिंग होती है, ये देखो, ये एक तरह से कह सकते हैं हम लोग क्या गेट है, ये मसल्स का बना हुआ एक गेट होता है जिससे हम लोग क्या कहते हैं, इंस्फिंक्टर। इस टाइप के गेट कहीं पे भी मिलेंगे तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंस्फिंक्टर बोलते हैं। ये बंद रहता है। ये किसके कंट्रोल में होती है? हमारे कंट्रोल में नहीं होता ये, ये ऑटोनॉमिक यानी कि अंदर से कंट्रोल में होता है। जैसे हम अपने हाथों कंट्रोल कर सकते हैं, ये हमारे कंट्रोल में नहीं होता है। अब होता क्या है, इसे कहते हैं लोअर इसोफिगल इंस्फिंक्टर, क्योंकि इसोफिगस में नीचे की तरफ है तो इसे एलईएस बोल दिया जाता है। अब होता क्या, हमने कुछ खा लिया या जो एसिड, जो हमारा क्या है स्टमक है, इसके अंदर कोई एसिड बना हुआ है, समय के साथ या कुछ कंडीशंस हो जाती है, उसके साथ क्या होती है, ये मसल्स हमारी लूज पड़ गई हैं। क्या पड़ गई हैं? लूज पड़ गई हैं, पूरी तरीके से बंद नहीं हो पाती हैं, या बंद रहती हैं कभी तो कभी खुल जाएंगी। तो पेट के अंदर का जो एसिडिक कंटेंट है वो क्या होता है, बैक में आ जाता है। बैक आकर के कहां आ गया हमारा, इसोफिगस में आ गया। अब यहां फिर होती है बड़ी तेज जलन। पेट के पास तो अपना क्या है साधन है कि वो इस एसिड से अपने आप को बचाता है, लेकिन इस इसोफिगस के पास एसिड से बचने का कोई तरीका नहीं है। तो जैसे ही इसोफिगस पर आगे गिरेगा तो ये लेयर क्या होती है, हल्की जल, जलती है, इरिटेशन होता है, तो हमको जलन होती है, तो हम लोग कहते हैं हार्ट बर्न, है ना, ज-, यहाँ सीने के पास बड़ा तेज जलन सी होती है। तो ये क्या हुआ, अंदर की चीज बाहर आ रही है, तो रिफ्लक्स हो रही है, तो gastro oesophageal reflux वापस जा रहा है डिजीज। बात समझ में आ गई? क्या चीज यहां वीक हो गई है, LES, lower oesophageal sphincter. Sphincter मतलब एक तरह का समझ लो गेट है जो कि मसल्स का बना हुआ है, वो क्या हो गया, लूज हो गया है, ठीक है, समय के साथ। अब यहां से चीजें क्या होती है, बैक आ जाती हैं। क्लियर है? बस यही है बीमारी।
पढ़ लेते हैं फटाफट कि हमको लिखना क्या क्या है, कैसे हम इसको समझेंगे। तो कह रहा है अ डाइजेस्टिव डिजीज, ये क्या है, डेफिनेशन की बात करें, एक डाइजेस्टिव डिजीज है इन विच स्टमक एसिड और बाइल इरिटेट्स। ठीक है, जब स्टमक होता है या हमने खाना खा लिया तो उसमें बाइल भी आके मिलता है, तो स्टमक एसिड और बाइल जो होता है इरिटेट्स द फूड पाइप। जो फूड पाइप होता है उसको इरिटेट करता है। इरिटेट मतलब करता है मतलब मैंने बताया कि वो फूड पाइप में आ जाएगा तो फूड पाइप में इरिटेशन, जलन से पैदा हो जाती है। फूड पाइप लाइनिंग, लाइनिंग क्या होती है, सबसे अंदर की परत, उसको हम लाइनिंग कहते हैं। ठीक है, this is a chronic disease, chronic बड़े लंबे समय से होती है, बहुत धीरे धीरे करके बढ़ती चली जाती है। That occur when stomach acid और bile flows into the food pipe, है ना, जब बाइल या एसिड है वो कहां आता है, फूड पाइप में आएगा and irritate the lining. Acid reflux and heartburn more than twice a week may indicate GERD. अगर एसिड रिफ्लक्स हो रहा है या हार्ट बर्न हो रहा है हफ्ते में दो बार से ज्यादा तो ये GERD हो सकता है। मैंने बताया ना कि ऐसा नहीं कि हमेशा रहेगा, स्टार्टिंग में लक्षण है कि हफ्ते में दो बार या तीन बार तुम्हें समझ में आएगा कि हो रहा है करके, और फिर एक समय के बाद हमेशा बना रहता है अगर ट्रीटमेंट ना कराया जाए। एटियोलॉजी की बात करें तो GERD is due to weakness of the lower oesophageal sphincter, simple सा है ना, ये मसल्स क्या हो गई, वीक हो गई है, लीडिंग टू, जिसकी वजह से reflux of acidic gastric content to the lower part of the oesophagus, जिसकी वजह से रिफ्लक्स होता है acidic gastric content to the lower part of oesophagus. Oesophagus के लोअर पार्ट में ये कंटेंट क्या होता है, रिफ्लक्स होकर के बैक आ जाता है। बात समझ में आई। पैथोजेनेसिस की बात करें तो देखो पैथोजेनेसिस मतलब किस तरह जनरेट होगा, तो सबसे पहला स्टेप में क्या रहेगा, transient relaxation and low basal tone, हल्का सा रिलैक्स हो जाएगा, बीच का कभी रिलैक्स होगा कभी नहीं होगा। और लो बेसल टोन, टोन का मतलब क्या होता है, मसल टोन या टोन से मतलब क्या होता है, खिंचाव। जैसे कि अभी हम लोग यंग है तो हमारी मसल्स कैसी हैं, एकदम टाइट है। जैसे बूढ़े होंगे तो मसल्स कैसे होंगी, लूज हो जाएंगी, तो हम लोग कहेंगे टोन क्या हो गई है, लो हो गई है। और टोन हाई है मतलब हमारी मसल्स एकदम टाइट है, ठीक है ना। तो लो बेसल टोन, टोन इसकी क्या होती है, मसल्स क्या लूज हो जाती है ऑफ लोअर इसोफेगल स्फिंक्टर, ठीक है, वो कम हो जाता है। देन उसके बाद क्या होगा, सबसे पहले ये, सबसे पहले घटना क्या घटेगी, जो इसोफेगल स्फिंक्टर है वो हमारा वो लूज हो जाएगा। Reflux of acid and bile into the distal oesophagus, उसके बाद क्या होगा, एसिड और बाइल ऊपर आएगा। Ineffective oesophageal clearance of reflux material, जो वापस आ गया वो पूरी तरीके से क्लियर नहीं हो पाता, एसिड वगैरह वहां रह जाता है, जलन वगैरह करेगा। इंपेयर्ड गैस्ट्रिक एम्प्टिंग, अब इससे क्या है, जो गैस्ट्रिक हमारा पेट है वो पूरी तरीके से अच्छे से खाली नहीं हुआ करेगा, कुछ ऊपर चला गया है ना, कुछ यहां पर है। और अल्टीमेटली क्या है, गैस्ट्रिक हाइपर सिक्रेशन, फिर क्या है और भी ज्यादा एसिड निकलेगा और वो बैक मारेगा। तो इस तरीके से ये क्या है, पैथोजेनेसिस, ये डिजीज हमारी क्या कर रही है, ग्रो कर रही है एक तरह से।
Clinical manifestation heart burn, heart burn का मतलब जस्ट ये हमारा हार्ट होता है, इसके बगल में ही जलन मचती है, यहाँ पे फूड पाइप होता है तो हार्ट बर्न होता है। रीगर्गिगेशन, हम लोग जो खा लेंगे, मान लो लेट गए हैं खा करके तो पता चला खाना एकदम बैक आ गया, that is called regurgitation. Dysphagia, difficulty in swallowing, ऐसा हो सकता है कि निगलने में दिक्कत हो। लैरिंजाइटिस, यहाँ गले में जो लैरिंग्स होते हैं उनमें इंफेक्शन हो सकता है क्योंकि एसिड आया था ऊपर, या क्रोनिक कफ, आपको कफ की शिकायत हो सकती है। आगे आते हैं, अब इसका हमें क्या करना है, मैनेजमेंट करना है। तो नॉन फार्माकोलॉजिकल, हमें बिना दवाइयों के इसे कैसे ठीक करेंगे, अवॉइड करना है food that lower LES tone, ऐसे खानों से बचना है जो लोअर इसोफेगल स्फिंक्टर के टोन को क्या करते हैं, वीक करते हैं, जैसे कि चॉकलेट है, कॉफी है, पेपरमिंट है, फैटी फूड है, चिकना वाला खाना नहीं खाना है, या अल्कोहल है, इन सब चीजों से बचाव करो। ये वैसे भी चीजें नुकसान ही करती है ना एक एज के बाद। यानी कि हम कह सकते हैं आपको आफ्टर थर्टी, थर्टी ईयर के बाद आपको सतर्क हो जाना है, और 35 और 40 तक ईयर एज तक आते आते जितना ज्यादा हो सके खाने पीने का अगर आप नियंत्रण कर लेते हैं तो आपकी आने वाली लाइफ उतनी अच्छी होती है, है ना। एक हेल्दी लाइफ या हेल्दी बॉडी आज की तारीख में सिर्फ 30 साल तक ही है अगर आप ठीक ठाक खा पी रहे हैं, वरना आजकल की भागदौड़ भरी जिंदगी ऐसी है कि आप उल्टा पुल्टा खाता है, हर कोई खाता है, ठीक है। आगे आते हैं, avoid drugs that lower LES, हमें ऐसी दवाइयों से ही बचना है जैसे कि इथेनॉल हो गया, थियोफाइलिन हो गया, कैल्शियम ब्लॉकर्स हो गए, एंटीकोलिनर्जिक्स हो गए, बीटा एगोनिस्ट हो गए, अल्फा एगोनिस्ट हो गए। अब ये बीटा अल्फा सब समझ में आना चाहिए, ठीक है। अल्फा बीटा हमने कहां पढ़ चुके हैं, कॉलोजी में, ठीक है ना। Avoid food that irritate damage oesophageal lining, ऐसे फूड से बचना है जो इसोफिगस की लाइनिंग, जो इसोफिगस पाइप है उसके अंदर की जो परत है उसको डैमेज करती है, ऐसे खाना खाने से बचना है। जैसे कि सिट्रस फ्रूट, खट्टी चीजें हो गई, या उनका जूस हो गया, टमाटो हो गया, पेपर हो गया, ठीक है। अवॉइड फूड एंड बेवरेजेस, है ना, खाना और ऐसे पीने वाली चीजों से बचना है associated with increase in heartburn symptom, ऐसे खाने पीने से बचो जिसको खाने पीने के बाद आपको लगता है कि यार इसके बाद एसिड, एसिडिक नेचर बढ़ जाता है या एसिडिटी बढ़ जाती है, ऐसे खाने पीने से ही बचना है। जैसे कि chocolate, coffee, peppermint, greasy food, चिकना, स्पाइसी फूड, टमाटो प्रोडक्ट या अल्कोहल। अवॉइड और रिड्यूस स्मोकिंग, स्मोकिंग नहीं करनी है। रिड्यूस करें weight if overweight but not if pregnant, अगर आपका लगता है वजन बढ़ा हुआ तो उसे कम करें, ठीक है, लेकिन प्रेग्नेंट है तो आपको ऐसा नहीं करना है। अवॉइड ईटिंग लार्ज मील, बहुत ज्यादा अगर आपको लगता है कि आप चार रोटियां खा सकते हो तो तीन ही रोटियां खाएं। बहुत किसे कहते हैं ना हम लोग का ये सुना होगा, ठूस के खा लेना, अच्छा खाना मिला ठूस के खा लिया, वो काम नहीं करना है। रिफ्रेन मतलब मना कर दो फ्रॉम ईटिंग, ठीक है, less than two to three hour prior to going to bed और लाइंग डाउन। मतलब अगर आपको पता है कि आप ग्यारह बजे सोएंगे तो हर हालत में नौ बजे तक खाना खा लें, और गलती से अगर दस बजे खाया फिर बारह बजे ही सोएं, फिर बैठे रहें, क्योंकि लेट जाओगे तो बैक मारेगा ये।
Wear loose fitting clothing, कोशिश करें बिल्कुल टाइट कपड़े ना पहने। फॉर नॉक्टर्नल, अगर रात में आपके सिम्टम ज्यादा आते हैं, रात में सो गए तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, avoid lying down within two three hour of meal. हमें बचना है खाना खाने के दो से तीन घंटे तक, हमें लेटना नहीं है, सोना नहीं है, ठीक है ना। Elevate the head of the bed six inches, सोते ना तो बेड या तो तकिया लगाएँ या बेड के सिराने पे आप वो लगाएँ, ईंट लगा लें जैसे कि बेड आपका छह इंच उठ जाए, तो फ्लो ऐसा बना रहेगा, ऊपर नहीं आएगा वो, ठीक है ना। Use a foam pillow wedge या फिर तकिया लगा लें, ठीक है। फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट क्या है, दवाइयां क्या क्या है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो हम एंटी एसिड, एसिड बन रहा है तो एंटी एसिड का इस्तेमाल करेंगे या एच टू ब्लॉक का इस्तेमाल करेंगे। अब बेटा जिन लोगों की कोलॉजी बढ़िया होती चली जा रही है, क्लासिफिकेशन पेप्टिक अल्सर पढ़ा चुका, ओ, GERD है ना ये, ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये सारी दवाइयां हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। रिलीफ सिम्टम्स ऑफ GERD, अब क्योंकि एंटी एसिड्स क्या होते हैं, एच टू ब्लॉकर्स क्या होते हैं, जिनको याद है उनके लिए समझ लो ये हलवा हो गया, वो उठा के सीधा यहां लिख देगा। बात समझ में आ रही? इसीलिए Pharmacotherapeutics का फार्माकोलॉजिकल एक्शन और कोलॉजी का फार्माकोलॉजी का क्लासिफिकेशन मैच करेगा हमेशा, ठीक है। Neutralise stomach acid, OTC anti acids कौन कौन से हैं, मेलॉक्स है, रोलिड्स है, मेलेंट्रा है, ठीक है। आगे आए एच टू ब्लॉकर्स में डिक्रीज एसिड प्रोडक्शन, ये क्या करते हैं, एच टू ब्लॉकर पढ़ चुके हैं हम लोग। एच टू ब्लॉकर्स क्या करते हैं, एसिड सिक्रेशन को कम कर देते हैं, जैसे कि सिमिटेडिन, निजाटिडिन या रेंटिडिन, ये भी पढ़ चुके हैं हम लोग फार्माकोलॉजी में। Now long term proton pump inhibitor बहुत अच्छे से जानते हैं अब इसको हम लोग, ठीक है ना। Lowers parietal cell HCl production, जो पैराइटल सेल्स का एचसीएल प्रोडक्शन होता है उसको कम करते हैं। दवाई कौन सी आ जाएगी इसके अंदर, ओमेप्राजोल, पेंटाप्रोजोल, ठीक है ना। प्रोकाइनेटिक्स, प्रोकाइनेटिक्स कौन होते हैं ये भी हम जानते हैं, जो पेट को जल्दी से खाली करवाएंगे, to empty stomach content faster. इसमें कौन है, बेथेनेकॉल और मीटोक्लोप्रोमाइड, मेटक्लोप्रोमाइड, ऐसे करो मीटोक्लोप्रोमाइड, है ना। जो खाना खा लेते हो उसको जल्दी जल्दी पेट से क्या है, ताकि अगर मान लो तीन घंटे में पेट खाली होता है तो ढाई घंटे में खाली हो जाएगा, जिससे क्या है हम इजीली सब सोने जाएंगे या लेटने जाएंगे तो वो बैक नहीं मारेगा। एंटीबायोटिक्स का भी इस्तेमाल करेंगे, empty stomach faster with lesser side effect, ठीक है। सर्जरी जरूरत पड़ने पे सर्जरी, फंड, फंडोप्लिकेशन प्रोसीजर होती है, gastric wrap around the gastroesophageal junction, ठीक है, गैस्ट्रिक रैप होता है सर्जरी में। इंक्रीज प्रेशर ऑन एलियस, ठीक है, surgery is recommended if increase pressure on LES, जो एलियस है उसमें प्रेशर बढ़ाया जाता है जिससे कि बंद रहा करे। Recommended if symptoms of GERD don't improve with lifestyle changes और मेडिसिन, तो सर्जरी कराई जाती है अगर ये सब चीजें हमने कर ली हैं, फार्माकोलॉजिकल नॉन फार्माकोलॉजिकल, और उसके बाद भी नहीं मेंटेन हो पा रहा तो लास्ट ऑप्शन फिर क्या है, सर्जरी का आता है। क्लियर है बातें? तो बहुत ज्यादा टफ नहीं, फिर बता रहा हूं, ये चैप्टर यानी कि Pharmacotherapeutics और फार्माकोलॉजी दोनों मिलजुल के आगे बढ़ेंगे, क्लासिफिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये छोटा सा लेक्चर हमारा खत्म हो गया इस चैप्टर का। तो करना क्या है पता ही है चीजों को, कोशिश यही करें जब फार्माकोलॉजी पढ़ें और उससे मिलता हुआ टॉपिक Pharmacotherapeutics में दोनों को साथ पढ़ें।
Pharmacotherapeutics का कोई लेक्चर टॉपिक पढ़ रहे हैं, उससे मिलता हुआ टॉपिक कोलोजी में दोनों साथ पढ़ लें। इवन जो चाहते हैं कि आगे जाके एग्जिट एग्जाम के लिए भी अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं, तो वो अगर कोई topic pharmaceutical chemistry D one का भी आ गया, pharmaceutical d pharma first year का आ गया, तो उसको भी साथ रख लें। कंबाइंड पढ़ेंगे, अच्छी नॉलेज रहेगी, कंफ्यूजन कम हो जाएगी। जो लोग ये कर सकते हैं, और जो लोग टाइम की कमी है वो लोग अपने हिसाब से चीजों को कैटेगराइज करें और याद करें, ठीक है ना। बाद बाकी नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाएगा, मेरा नंबर है कोई प्रॉब्लम आती है तो, और ये अपना ऐप है, ठीक है ना। तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो, ऑल the best.